इवनिंग, आप सभी का स्वागत है हमारे नए वीडियो में। देखिए बच्चों, आप सभी को बहुत सारे स्टूडेंट मेरे पास मैसेज करके, बहुत सारे बच्चों ने कॉल किया और मेरे से बार-बार पूछ रहे हैं assignment की जो last date है उसको क्या रखा गया है। assignment की जो डेट है वो 31 तारीख है, आगे नहीं बढ़ने वाली है क्या? ऐसा मेरे पास बहुत सारे बच्चों ने पूछा है, क्या assignment की last date 31 से आगे एक्सटेंड होगी कि नहीं होगी। तो इसी बारे में इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जो कि एक्सटेंड होना होगी या नहीं होगी, इसको मैं ज़रूर क्लियर करूंगा। क्योंकि समस्या यहाँ पर आ रही है क्योंकि बहुत सारे ऐसे assignment है, assignment के क्वेश्चन पेपर में लिखा होता है कि last date क्या है। मैं आपको दिखाता हूँ एक assignment, उसमें क्या लिखा हुआ है, ठीक है। देखिएगा क्या है, एमपीएस यानी एमए पॉलिटिकल साइंस का ये है, ठीक है। मैं इसको दिखाता हूँ। इसमें अगर आप देखेंगे तो जुलाई 2022 यानी आप सब जो अभी assignment जमा हो रहा है जिनके एग्जाम होंगे, ठीक है, उनके लिए रहेगा। जनवरी 2023 के लिए, क्योंकि assignment सेम ही रहता है पूरे साल, ठीक है। तो यहाँ पर इस assignment में आपको दिखाता हूँ, इस assignment में देखो यहाँ पर क्या लिखा है, जुलाई 2022 के लिए last date क्या है, 31 march 2023 तक ही रखी गई है, ठीक है। और इसको लेकर के मेरे से कई बच्चों ने पूछा कि assignment की जो last date है 31 march, इसको एक्सटेंड किया जाएगा या नहीं किया जाएगा। दूसरी सबसे बड़ी प्रॉब्लम आ रही कि बहुत सारे बच्चे जो बीए के बच्चे हैं, बीएजी के जो बच्चे हैं, उन्होंने मेरे को क्या दिखाया वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। जो बच्चे थे उन्होंने मेरे पास एक सब्जेक्ट कोड भेजा था B H I C one three one, ठीक है। ये हिस्ट-, हिस्ट्री का बुक रहती है B H I C one three one, आप देख सकते हैं, भारत का इतिहास प्राचीन काल से, ठीक है। जुलाई 22 वालों के लिए यही चल रहा है, ठीक है। तो इन बच्चों ने मेरे पास भेजा और इन्हों, इन्होंने कुछ अलग ही बात मेरे को बताई। देखिएगा यहाँ पर इन्होंने क्या बताया, इन्होंने दे-, बताया कि भाई जुलाई 22 के लिए 30 अप्रैल तक है। आपने देख लिया, दो assignment मैंने आपको दिखाए, क्वेश्चन पेपर में क्या डेट लिखी है। एक क्वेश्चन पेपर में लिखा हुआ है कि जो last date है 31 march तक है, ठीक है, जो एमए में लिखा है, और जो बीए में लिखा है वो 30 अप्रैल लिखा है। तो आखिर जो last date है वह कितनी है, इसी को लेकर के सबसे बड़ा सवाल क्या है आप सभी के साथ बना हुआ है। और हर जो assignment होता है उसमें अलग-अलग डेट लिखी हुई है, ठीक है। अब मैं आपको क्लियर करके बता रहा हूं। पहली बात तो ध्यान में रखना, first point, point number one, पहला पॉइंट, अभी assignment की जो last date है वो 31 march है। ध्यान से सुनना, अभी assignment की last date क्या है, 31 march है। और ignou क्या करेगा, assignment की last date को बढ़ा देगा, ठीक है। अब क्या हो जाएगी, 30 अप्रैल। अभी हुई नहीं है, होगी, नोटिफिकेशन आएगा तो मैं आपको जरूर बताऊंगा। अब मैं आपको देखो, ignou में ना जब कोरोना नहीं था, कोरोना से पहले जो last date होती, last date होती थी वह 31 march ही होती थी। लेकिन कोरोना जब से 2 साल चला, उसमें 2 साल रहा, 3 साल कह लीजिए, लगभग 3 साल ही मान लीजिए, उसमें जो last date है उसको 30 अप्रैल रखने लग गए, ठीक है। इसीलिए कुछ assignment में उस, आप देखते होगे किसी में 31 मार्च लिखा है और किसी में 30 अप्रैल लिखा है। तो अभी के लिए मैं एक क्लियर कट में एक बात आपको बता रहा हूं, अरे दावे के साथ मैं कह रहा हूं, अगर मेरी बात गलत नहीं है, ठीक है, मैं ये कह रहा हूं कि भैया अभी आपकी जो last date है वो 31 मार्च है, और ये भी कह रहा हूं कि आगे जो आपकी डेट होगी वो 30 अप्रैल हो जाएगी, ठीक है। इसलिए आप सभी लोग जल्दबाजी में नहीं बल्कि सही से और अच्छे से सही तरीके से assignment को लिख लीजिए और आप सभी लोग 30 अप्रैल तक अपना assignment जरूर जमा कर पाएंगे। और ignou नोटिफिकेशन भी रिलीज करेगा। आपका जो नोटिफिकेशन है इकतीस तारीख से पहले एक दो दिन या एक दो दिन के बाद जरूर आ जाएगा। इस बात को आपको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। Last date एक्सटेंड हो जाएगी। Last date एक्सटेंड होने का रीजन भी क्या है मैं बता देता हूं। बहुत सारे अभी क्वेश्चन पेपर हैं ignou के वेबसाइट पर अपलोड भी नहीं हुए हैं। बहुत सारे मेरे बच्चों ने पूछा है कि स्टूडेंट ने पूछा भाई कि जो क्वेश्चन पेपर अभी तो मेरा क्वेश्चन पेपर ही नहीं आया, इकतीस तारीख last date है तो कैसे होगा। तो वही मैं आपको बता रहा हूं कि ignou की तरफ से last date को 30 अप्रैल तक रखा जाएगा। उसके बाद भी last date बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी इसके बारे में भी मैं आपको बताऊं, उसके बाद भी last date को एक्सटेंड किया जा सकता है, लेकिन बना करके जमा कर देना, मैं बोल देता हूं तो बनाते नहीं हो तुम लोग, ठीक है। तो भैया समझो अभी इकतीस मार्च है और 31 मार्च से 30 अप्रैल हो जाएगी और assignment को अच्छे से लिख करके बना दीजिए और अपने अपने स्टडी सेंटर में जा कर के जमा करवा दो। और जिसका भी नहीं बना उसमें उसके दो बने चार बने हैं, जल्दी जल्दी बना लो और 31 अप्रैल से पहले, सॉरी 30 अप्रैल से, ठीक है, 30 अप्रैल से पहले जा कर के अपना assignment जमा करवाएं। अभी 31 मार्च है, आगे बढ़ जाएगी, एक्सटेंड होगी last date, तो चिंता मत करें, टेंशन ना लें। अगर आपका कोई और सवाल है तो मेरे से ज़रूर पूछ सकते। एग्जाम एक तारीख से ही स्टार्ट होगा, ठीक है, एक जून से ignou का एग्जाम स्टार्ट होगा, ठीक है। और आप सभी की जो डेट शीट है वो बार बार अभी चेंज हो सकती है, अभी भी उसमें काफ़ी बदलाव हो सकते हैं। एग्जाम फॉर्म सभी लोग भर देना, पाँच तारीख एग्जाम फॉर्म की last date है, उसको वेट मत करो क्योंकि सारा एग्जाम सेंटर भर जाएगा, ठीक है। तो फटाफट एग्जाम सेंटर भर दो और assignment लिख करके जमा करवा दो और एग्जाम की प्रिपरेशन कीजिए। जितने भी बीएजी के बच्चे हैं मेरे चैनल से आराम से आप सभी लोग, चाहे फर्स्ट ईयर हो चाहे सेकंड ईयर हो, आप सभी लोग क्लास कर सकते हैं। बाकी और भी बहुत सारी क्लासेस मेरे चैनल पर आने वाली हैं, मैं बहुत जल्द ही बहुत सारी क्लासेस लेकर के आ रहा हूं, इसलिए चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए। चाहे आप एमए के हैं, चाहे बीए के हैं, चाहे कोई भी कोर्स है, जरूर कीजिएगा, क्योंकि नोटिफिकेशन जो सटीक रहेगी वो मैं ज़रूर बताऊंगा। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।